नमस्कार, Hindi sahitya warta में आप हैं इस वक्त सुभाष ठाकुर के साथ। दोस्तों, आप अपना भी ख्याल रखिए और अपने साथ साथ अपनों का भी ख्याल रखें। N T A U G C NET J R F Hindi की तैयारियों के अंतर्गत हम इससे पहले इकाई चार पढ़ रहे थे, जिसमें हमने वैचारिक पृष्ठभूमि में बहुत सारी चीज़ें कर ली थी और वैचारिक पृष्ठभूमि में हमारे कुछ एक लेक्चर्स अब बचते हैं, जिसमें आपका मार्क्सवाद हो गया या फिर नारीवाद और जो दलित विमर्श इत्यादि हैं, ये चीज़ें ही बचती हैं हमारे पास। और बाकी हमने लगभग वो वाला अपना जो हमारा इकाई चार है उसके हमने मैक्सिमम जो टॉपिक्स हैं वो कर लिए हैं। जो कुछ अन्य टॉपिक्स बचते हैं उनको भी हम बहुत जल्द कंप्लीट कर लेंगे, लेकिन इकाई पाँच अभी तक हमने कुछ भी इसके रिगार्डिंग नहीं पढ़ा था। तो आज हम कोशिश कर रहे हैं कि इकाई जो पाँच हमारा बचा हुआ था इसको भी हम थोड़ा बहुत शुरू कर लेते हैं, क्योंकि जो हिंदी कविता वाला पोर्शन है, देखिए ये अभी हमारे जो पाठ्यक्रम में देखा होगा आपने कि स्पेसिफिक आपको कुछ एक रचनाकार दिए गए हैं, उनकी कुछ एक रचनाएं हैं, कुछ एक कविताएं हैं, चाहे आपके कुछ पद हैं सूर के, कबीर के या फिर आपके तुलसीदास की जो रचनाएं हैं, दोहे हैं, वो हमारे पाठ्यक्रम में शामिल हैं। तो उनसे रिलेटेड आप देखते हैं कि यूजीसी नेट हिंदी की परीक्षा में अब प्रश्न पूछे जाते हैं। तो आज हम इस लेक्चर में मेनली ये discuss करेंगे कि हमारा जो इकाई पाँच हिंदी कविता वाला है इसमें लगभग कितने टॉपिक्स हैं और कौन-कौन सी महत्वपूर्ण चीज़ें इसमें हैं और किस तरीके के प्रश्न यहाँ से पूछे जाते हैं, और साथ ही साथ हम एक कविता भी इसमें आज कवर करने की कोशिश करेंगे। तो चलिए बिना देर किए शुरुआत करते हैं आज के लेक्चर की। और लेक्चर शुरू करने से पहले दोस्तों एक महत्वपूर्ण चीज़ मैं आपको बता दूं कि हमने 2004 से लेकर के 2020 तक के जो प्रीवियस ईयर पेपर के क्वेश्चन पूछे गए हैं उसमें से हमने 1000 जो क्वेश्चंस हैं वो आपके लिए व्याख्या सहित लाए हैं। तो डिस्क्रिप्शन बॉक्स में उसका लिंक मैं आपको दे दूंगा और जहां से आप सीधे उसको डाउनलोड कर सकते हैं। और ये बहुत ही ज़्यादा बेनिफिशियल आपको होंगे, क्योंकि आपने देखा होगा कि आपके पास प्रीवियस ईयर पेपर तो होता है लेकिन उसकी व्याख्या आपको आ, हमेशा नहीं मिल पाती है। तो इसमें आपको बहुत ही विस्तृत व्याख्या मिलेगी और ये आपके लिए बहुत ज़्यादा फायदेमंद होने वाली है। और इसके अलावा अन्य जो नोट्स हैं वो भी हम बहुत जल्द आपको प्रोवाइड करने जा रहे हैं, तो आप बने रहिए Hindi sahitya warta परिवार के साथ। तो चलिए अब देख लेते हैं हम कि इकाई पाँच हिंदी कविता में जो कुल रचनाकार हैं या कुल जो कवि हैं वो कितने हैं। तो यहाँ पर देखिए लगभग 22 इसमें रचनाकार हैं जिनकी जो कविताएं या जिनके जो पद हैं या उनके जो दोहे हैं वो हमारे पाठ्यक्रम में शामिल हैं। तो 22 रचनाकार हैं लगभग, और इन्हीं 22 में से ही आपको यूजीसी नेट की परीक्षा में आप देखते हैं कि पूछे जाते हैं और इसके अलावा बाहर से भी हो सकते हैं, वो हम कवर अप करने की कोशिश करते हैं। जो हमारा इकाई दो होता है जिसमें हमने आपकी आपने देखा होगा कि भक्तिकालीन जो काव्य है या फिर आदिकालीन काव्य है या फिर आपका जो आधुनिक काव्य है उनके जो प्रमुख कवि हैं उनसे भी प्रश्न पूछे जाते हैं। लेकिन मेनली यहाँ पर हमने फोकस क्या करना है कि जो आपके बाईस रचनाकार हैं उन्हीं बाईस के बाईस रचनाकारों को आपने पढ़ना है।
तो देखिए इसमें से कुल जो रचनाएं हैं, हालांकि हमने ये चीज़ें पहले discuss कर ली हैं कि आपका जो हम मेनली जो हमारा सिलेबस है उसको हम फोकस कर चुके हैं कि हमारा सिलेबस में कौन-कौन सी चीज़ें हैं और उसके ऊपर हमारी पहला ही जो लेक्चर बना हुआ है वो सिलेबस के ऊपर ही हमने रखा है, है ना। तो 22 कौन-कौन से रचनाकार हैं, आपके पास सिलेबस होना चाहिए, क्योंकि मैं बार-बार ये कहता हूँ कि लगभग 25% काम आपका उसी वक्त हो जाता है जब आप अपने सिलेबस को पढ़ते हैं। तो उनके जो कुल रचनाएं देखिए वो कितनी है, 50 से अधिक। तो आप देखेंगे जैसे आपके धूमिल हो गए, उनकी लगभग 4-5 कविताएं हैं, निराला की 4-5 कविताएं हैं, नागार्जुन की 2-3 या 5-6 कविताएं हमारे पाठ्यक्रम में शामिल हैं। तो इस तरीके से कुल मिलाकर जो ये आपकी कविताएं टोटल बनती हैं तो लगभग 50 या 55 से ज़्यादा ये कविताएं हैं। हालांकि ज़्यादा लंबी लंबी कुछ एक चीज़ें हैं, लेकिन बाकी आप देखेंगे कि बहुत एक तरीके से इसको कंसोलिडेट करके आपको कहा गया है कि इस तरीके से ही आपने इन इन चीज़ों को पढ़ना है। तो देखिए आगे जो अगर हम यहाँ से बात करें, ये तो हो गया कि कुल रचनाकार कितने हैं और इनकी कितनी रचनाएं या कितनी कविताएं हमारे पाठ्यक्रम में शामिल हैं। उनमें से जो प्रमुख हैं, देखिए प्रश्नों के जो प्रकार हैं कि किस तरीके का प्रश्न इकाई 5 से पूछा जाता है, ये अपने आप में बहुत बड़ा सवाल है, क्योंकि हमारे काम की जो महत्वपूर्ण चीज़ है वो यही है कि किस तरीके के प्रश्न जो है इस यूनिट से पूछे जाते हैं। तो देखिए पंक्तियां किसकी हैं, तो आपने देखा होगा कि इस तरीके से प्रश्न पूछा जाता है। एक प्रश्न ऐसे ही पूछा जाता है कि आपको सिर्फ और सिर्फ पंक्तियां दे दी जाएंगी 2-3, या उनको इस ऐसे पूछा जाता है कि ये किस कवि की पंक्तियां हैं या किस कविता की पंक्तियां हैं। तो एक तो ये तरीका बनता है आपका यहाँ से प्रश्न पूछने का। दूसरा आता है आपका कि रचनाक्रम, आपकी जितनी भी कविताएं यहाँ पर पाठ्यक्रम में शामिल हैं उनको क्रमानुसार लगाने को कहा जा सकता है, या उनके जो रचनाकार हैं उनको क्रमानुसार रखने को कहा जा सकता है। तो इस तरीके से भी प्रश्न पूछा जा सकता है। नेक्स्ट जो सबसे महत्वपूर्ण है, और अब इस तरीके से जो प्रश्न है वो पूछा जाने लगा है। आपने देखा होगा या कई बार आपको एक या दो पंक्ति के अर्थ बता दिए जाते हैं, या फिर आपको पूछा जाता है कि कुछ एक जो शब्द हैं उसके कहने का मतलब क्या है या भावार्थ क्या है उसका, ये चीज़ अब ज़्यादा पूछी जाती है। तो आपने मेनली फोकस क्या करना है कि जो आपकी आपके पास कविता है या पद है या दोहा है उसको आपने पढ़ना है व्याख्या के साथ, और उसमें जो मेन मेन चीज़ें हैं वो आपने थोड़ी बहुत उसको याद रखना है कि उसका भावार्थ क्या है, कहने का तात्पर्य क्या है। ये चीज़ बहुत ज़्यादा महत्वपूर्ण है, क्योंकि अब आप देखते हैं कि जो कॉन्सेप्चुअल ज़्यादा पूछा जा रहा है कि उसमें कॉन्सेप्ट क्या है उसको आपने समझना है, ना कि आपने सिर्फ और सिर्फ ये याद रखना है कि ये पंक्ति किसकी है। उन पंक्तियों में कवि कहना क्या चाहता है, उसके कहने का भाव क्या है, ये भी अब पूछा जा रहा है। तो ये एक अलग तरीका है। फिर उसके बाद देखिए कविता में वर्णित विषय क्या है, किस विषय को लेकर बात कही गई है, ये भी पूछा जाता है, या उसका केंद्रीय भाव क्या है, या उसमें किन व्यक्तियों का वर्णन है या किसी दूसरी व्यक्ति दूसरी चीज का वर्णन है, है ना।
जैसे आपने देखा होगा कि सतपुड़ा के जंगल जो भवानी प्रसाद मिश्र की कविता है उसमें किसका वर्णन है, ठीक है। तो इस तरीके से भी प्रश्न पूछा जाता है। तो ये हो गए कि यहाँ से प्रश्नों का जो प्रकार है वो क्या रहता है और किस तरीके के जो प्रश्न है वो इकाई पाँच जो हिंदी कविता है वहाँ से पूछे जाते हैं। तो जो जो भी प्रकार से प्रश्न बनने की संभावना थी वो मैंने यहाँ पर आपको बता दी है। इकाई पाँच से इस तरीके के ही प्रश्न बनेंगे जो आपके लिए बहुत ज़्यादा महत्वपूर्ण है और ये पंक्तियाँ आप देखते हैं कि लगातार पूछी जाती हैं और ये कभी भी स्किप नहीं होती है हमारी परीक्षा से। तो इसलिए मेन मेन जो भी आपके साहित्यकार हैं या रचनाकार हैं उनको आपने ज़्यादा फोकस करना है। और इसके अलावा आप देखते हैं कि जो मूलभूत जानकारियां हैं रचनाकारों के संदर्भ में भी होनी चाहिए। कि मान लीजिए आपका जैसे अमीर खुसरो है ना, तो अमीर खुसरो के बारे में आपने देखा होगा कि आचार्य रामचंद्र शुक्ल जी ने क्या कहा है, बच्चन सिंह ने क्या कहा है, हजारी प्रसाद द्विवेदी जी क्या कहते हैं, महावीर प्रसाद द्विवेदी, मतलब ये जो जो प्रमुख नाम हैं आपके आपके जो इकाई पाँच के जो रचनाकार हैं, देखिए जैसे घनानंद हो गया, इनके बारे में पूछा जाता है कि इनकी जो महत्वपूर्ण चीज़ें हैं इन इनसे रिलेटेड वो भी पूछी जाती हैं। तो खुसरो के बारे में आपने देखा होगा कि शुक्ल के जो कथन है पीछे वाले प्रीवियस ईयर पेपर में ये पूछे गए थे कि खुसरो के संबंध में जो आपके शुक्ल हैं वो क्या कहते हैं। तो ये भी एक महत्वपूर्ण प्रश्न बनता है। विद्यापति के संदर्भ में ये चीज़ें पूछी जा सकती हैं, ठीक है। और आपका जैसे आधुनिक काल में अगर हम देखेंगे कि अज्ञेय से रिलेटेड इस तरीके के प्रश्न बनने की संभावना रहती है, है ना। चाहे आपका जयशंकर प्रसाद है जो छायावादी कवि हैं, या छायावाद के संदर्भ में क्या क्या चीज़ें हैं, ये थोड़े से जो मूलभूत या जो बेसिक चीज़ें हैं वो यहाँ से पूछी जा सकती हैं। तो उन चीज़ों को भी आपने याद रखना है। तो एक चीज़ आपने देखी होगी कि जो पृथ्वीराज रासो है, चंद्रबरदाई जिसके रचनाकार हैं, देखिए उसका जो रेवा तट है, हालांकि ये हमारे सबसे पाठ्यक्रम में पहले ही शामिल है, लेकिन अभी तक आप देखते हैं कि रेवा तट से इस तरीके से कोई प्रश्न नहीं पूछा गया है। लेकिन पृथ्वीराज रासो की जो प्रमाणिकता है या अर्ध प्रमाणिकता है या अप्रमाणिकता है, उसको लेकर के प्रश्न बनने की संभावना रहती है। और इसके साथ ही साथ उसको शुक शुकी संवाद किसने कहा है, मतलब रेवातट या फिर आपका जो पृथ्वीराज रासो वाला जो पोर्शन है वहां से आप देखते हैं प्रश्न किस तरीके से पूछा जाता है। यहाँ मेनली आपको व्याख्या से नहीं पूछा जाएगा, उसके संबंध में जो महत्वपूर्ण तथ्य हैं वहां से प्रश्न पूछा जाएगा। और इसके अलावा अमीर खुसरो के जो आप उनकी पहेलियां और मुकरियां जो देखेंगे तो उसको पढ़ने के लिए आपको क्या करना है, उनकी जो गज़लें भी कई बार पूछी जाती हैं उनको आपने रेखता डॉट कॉम से देखना है। खुसरो से रिलेटेड हमेशा यही चीज़ प्रश्न पूछा जाता है कि उनकी जो महत्वपूर्ण पंक्तियां किसकी हैं, इस तरीके से ही प्रश्न पूछा जाता है। तो खुसरो की जो इंपॉर्टेंट पंक्तियां हैं उनको पढ़ के जाइएगा।
और उनके जो भावार्थ भी आपको उसी में मिल जाएंगे, रेखता डॉट कॉम अगर आप देखेंगे। फिर बात आती है आपके जो विद्यापति है, देखिए विद्यापति से रिलेटेड भी ऐसा ही प्रश्न पूछा जाता है कि ये किसकी पंक्तियां हैं। विद्यापति की आपको पंक्तियां दे दी जाएंगी, वो आपने पहचाननी है। तो ये दो तीन जो पहले के हैं इनसे आपको व्याख्या में ज़्यादा नहीं फंसना है, वहाँ पर मेनली आपको उनके संबंध में जो महत्वपूर्ण चीज़ें हैं वही याद रखनी है। लेकिन उसके पश्चात जो आपके आते हैं, चाहे कबीर हो गया, सूर हो गया, तुलसी हो गया, इनकी जो रचनाएं हैं, है ना, वहाँ पर आपको व्याख्या पर थोड़ा सा फोकस करने की ज़रूरत है, क्योंकि उनके जो दोहे पद या फिर कबीर की जो वाणी है उसके जो अर्थ या भावार्थ आपको कई बार परीक्षा में पूछे जाते हैं, तो वहां से वैसा प्रश्न बन सकता है। तो ये था इकाई पाँच। और उसके बाद वाले जो देखिए इकाई पाँच में जो आते हैं, जो आपके आधुनिक में आते हैं, तो वहां से आपको पंक्तियां डायरेक्टली पूछी जाएंगी, ये किसकी हैं, उनका भावार्थ क्या है, ये प्रश्न आपको बनने की संभावना वहां से ज़्यादा रहती है। तो ये मैंने आपको बता दिया कि मेनली आपने जो पहले के दो तीन हैं, कबीर और सॉरी जो आपके खुसरो हो गया, विद्यापति हो गया और रेवातट हो गया, उनके महत्वपूर्ण तथ्यों को पढ़िए। और इसके अलावा जो बात के हैं घनानंद वगैरह, उन घनानंद के बारे में थोड़ा सा पढ़िए, जैसे मैंने लिखा है कि उनकी मूलभूत जानकारियाँ जानकारियों के बारे में पढ़िए। फिर महादेवी वर्मा जो आपके छायावादी, तो आपको लगभग चारों ही पढ़ने हैं, क्योंकि वो चारों के चारों कवि जो हैं हमारे पाठ्यक्रम में शामिल हैं। उनसे रिलेटेड हालांकि हमने इकाई दो में भी बहुत सारी चीज़ें पहले कर ली हैं, लेकिन एक बार फिर से आपको इकाई पाँच में उनको ज़्यादा पढ़ने की ज़रूरत है। तो चलिए अब हम आज हमने मेनली आज यही चीज़ें आपको बतानी थी कि इकाई पाँच में क्या-क्या चीज़ें हैं, लेकिन इसके साथ ही साथ हमने थोड़ी सी ये कोशिश की है कि आपको जो एक कविता भी आज करवा दी जाए, क्योंकि आज से हम लगातार शुरुआत करेंगे इकाई पाँच हिंदी कविता में जो भी महत्वपूर्ण कविताएं हैं उनको हम बारी-बारी आपके बीच में लाते रहेंगे। तो ऐसा नहीं है कि हमने पहले से ही स्टार्ट किया है, जो जो भी महत्वपूर्ण है वो मैं आपको पहले पहले बताता जाऊंगा। तो सबसे पहले यहाँ पर देखिए हमने नागार्जुन की जो कविता कालिदास है उसको रखा गया है। तो जो नागार्जुन की कविता है देखिए कालिदास, तो ये जो नागार्जुन है देखिए वो किस तरीके के कवि माने जाते हैं, ये प्रगतिवादी कवि माने जाते हैं। नागार्जुन के बारे में हम अगले लेक्चर में विस्तार से पढ़ेंगे कि वो कौन किस तरीके के रचनाकार हैं, और इनके संदर्भ में एक महत्वपूर्ण चीज़ ये कही जाती है कि ये किसानों और विद्वानों के कवि माने जाते हैं। किसानों और विद्वानों के कवि क्यों माने जाते हैं? क्योंकि इनमें जो रचना शिल्प को लेकर भी इन्होंने बात कही है, जिस चीज़ को लेकर के आपकी जो कालिदास कविता है देखिए, जो कवि की जो रचना प्रक्रिया है उसके बारे में ये चीज़, ये कविता आपको बताती है। और इसके साथ ही साथ किसानों, किसानों का मतलब है कि गरीब मुफलिसों की आवाज़ को बयां करने वाले रचनाकार भी कौन हैं, आपके नागार्जुन जी हैं। तो इनकी कविता में आप देखेंगे कि शोषित जो वर्ग है, चाहे चाहे आपका दलित वर्ग हो, चाहे आपका मजदूर वर्ग हो, या फिर आपका जो कुचला वर्ग हो, ठीक है, जो भूखमरी से परेशान हो, तो उन लोगों की बात करते हुए नागार्जुन हमें अक्सर दिखते हैं। अगर हम बात करें देखिए नागार्जुन के जीवन परिचय की, तो वो आपको सब लोगों को पता होनी चाहिए कि उनका जन्म कब हुआ था, 1911 में हुआ था। यात्री उपनाम से ये लिखते थे, नागार्जुन भी इनका उपनाम है और मूल नाम इनका क्या है, वैद्यनाथ मिश्र है। तो ये जो महत्वपूर्ण चीज़ें हैं ये आपके बारे, इनके बारे में थोड़ी सी जानकारी आपको रखना बहुत ही ज़्यादा ज़रूरी है। और जो कालिदास इनकी रचना है देखिए ये किस काव्य संग्रह में संकलित है, इस तरीके से प्रश्न पूछा जा सकता है। तो इनकी जो रचना है देखिए वो सतरंगे पंखों वाली जो काव्य संग्रह है इनका 1959 जिसका प्रकाशन वर्ष है, उसमें ये संग्रहित इनकी प्रमुख कविता मानी जाती है। और कालिदास, और इसके अलावा कालिदास के अलावा पांच अन्य जो महत्वपूर्ण कविताएं हैं वो नागार्जुन की हमारे पाठ्यक्रम में शामिल हैं। तो देखिए कौन कौन सी हैं, जैसे बादल को घिरते देखा है, मनुष्य हूँ, अकाल और उसके बाद, खुरदरे पैर और शासन की बंदूक। तो ये कुछ एक जो महत्वपूर्ण इनकी कविताएं हैं देखिए ये हमारे पाठ्यक्रम में शामिल हैं। और जो कालिदास इनकी कविता है देखिए इसमें इन्होंने क्या किया है, जो अज्ञात प्रेम की अभिव्यक्ति की गई है इसमें, ठीक है। और मेनली इन्होंने जो कालिदास हमारे संस्कृत के विद्वान हुए हैं देखिए उनकी जो रचनाएं हैं देखिए, चाहे मेघदूत हो गया, रघुवंशम हो गया, अभिज्ञान शाकुंतलम हो गया, इनमें जो प्रेम का जो मार्मिक अभिव्यक्ति प्रस्तुत की गई है, है ना, ये चीज़ बताई गई है आपकी जो कालिदास की कालिदास नामक कविता में नागार्जुन के द्वारा। तो चलिए ये था आपको कि थोड़ा सा महत्वपूर्ण जो चीज़ें हैं जो नागार्जुन के संदर्भ में थी कि वो किस तरीके के राइटर हैं, प्रगतिवादी राइटर हैं, ठीक है। और इन्होंने बहुत सारे इनके काव्य संग्रह रहे हैं और इनके काव्य संग्रहों को भी कई बार परीक्षा में पूछा जाता है, ठीक है। युगधारा से लेकर के पुरानी जूतियों के कोरस तक 1953 से लेकर के 1983 तक लगभग नौ जो इनके कहानी काव्य संग्रह हैं देखिए वो भी आपको क्रमानुसार याद होने चाहिए, ठीक है। इसके अलावा नागार्जुन को साहित्य अकादमी पुरस्कार भी मिला था, किस रचना पर मिला है ये भी आपको थोड़ी सी जानकारी होना बहुत ही ज़्यादा ज़रूरी है इसके बारे में। और इस कविता में जो आपकी कालिदास कविता है देखिए ये कालिदास जो कविता है इनकी, इसमें जो ये कालिदास से ही पूछते हैं कि कालिदास जरा सच सच बतलाना कि जो भी आपकी ये कविता है कि विरह की एक विरहात्मक कविता है, जो ऐसी मर्मस्पर्शी और विदित जो अभिव्यक्तियाँ आपने अभिव्यक्त की हैं, तो ये कहीं तुम्हारे अज्ञात उस प्रेम की तो नहीं है जो अधूरा रह गया है। तो ये इस तरीके का प्रश्न करता हुआ ये कविता का विषय है, है ना। और इसलिए इसको कहा जाता है कि प्रस्तुत कविता क्या है कालिदास में, इसमें क्या है आपका, नागार्जुन ने कालिदास की तीनों जो महान काव्य ग्रंथों इनके जो कुमार संभव हो या रघुवंशम हो या फिर आपका मेघदूत हो, उसमें जो अभिव्यक्त अभिव्यक्त काव्य प्रयोजन है उसकी जो सहज अभिव्यक्ति प्रदान की गई है इसमें आपके कालिदास कविता में, ठीक है।
तो ये देखिए प्रगतिवादी चेतना और इसके जो सहज सौंदर्य के प्रतिफलित और परिलक्षित करती हुई ये कविता आपके पाठ्यक्रम में शामिल है। इसको हम चलिए शुरुआत कर लेते हैं, यहाँ से देख लेते हैं हम कि क्या चीज़ इसमें इन्होंने कहने की बात कही है। तो जैसे कि मैंने पहले ही आपको कह दिया कि जो आपके कालिदास हैं देखिए उनकी जो तीन रचनाएं हैं उनको इन्होंने आधार माना है इसमें, ठीक है, इनके प्रसंगों को लेकर के। सबसे पहले इसमें काम आपका जो जो पहला जो प्रसंग आता है देखिए रघुवंश का, जो इनकी जो महत्वपूर्ण रचना है रघुवंश, उसका प्रसंग इसमें रखा गया है। और इसमें इन्होंने देखिए इंदुमती और अज जो दो नायक और नायिका हैं उसमें देखिए रघुवंश के पात्र है ना, तो उनका इन्होंने प्रसंग पहले ही आपके अंश में लिया है। प्रथम पद में इन्होंने क्या लिया है, अज और उसकी जो प्रेमिका है या नायिका है, है ना, इंदुमती है, उनसे संबंधित ये इनका पहला प्रसंग है। तो यहाँ पर देखिए क्या लिख रहे हैं, इंदुमती के मृत्यु शोक से अज रोया या तुम रोए थे, कालिदास सच सच बतलाना। तो देखिए इसमें आपको जो नागार्जुन की ये कालजयी रचना मानी जाती है और इसमें ये क्या कहते हैं देखिए कि हे कालिदास, इंदुमती के मृत्यु शोक से कि जो तुम्हारे महाकाव्य जो तुमने रचा हुआ है रघुवंश, ठीक है, उसका जो पात्र है देखिए अज, उसने जब विदर्भ की जो राजकुमारी इंदुमती से प्रेम किया था तो क्या हुआ था कि जो नारद की वीणा से गिरे जो पुष्प थे, जो फूल थे, उनके आघातों से जो इंदुमती थी, जो नायिका थी, उसकी मृत्यु हो गई थी। तो उसके शोक में जो राज राजा था, जो अज थे, ठीक है, वह विरह वेदना में तड़पता रहा। तो यहाँ पर ये चीज कही गई है कि इंदुमती के मृत्यु शोक से जो अज था वो बहुत ज्यादा व्यथित था, है ना। तो कालिदास तुम सच सच ये बतलाना कि जो विरह था क्या वो अज का ही था या फिर वो तुम्हारे अपने अंदर की हृदय की पीड़ा थी। तो ये पहला प्रश्न यहाँ पर नागार्जुन किससे करते हैं, कालिदास से करते हैं कि अज रोया था कि तुम रोए थे कालिदास, मुझे ये चीज तुम सच सच बतलाना, ठीक है। तो ये तो पहली बात हो गई। तो यहां पर देखिए कहने का मतलब क्या है कि अज की जो विरह वेदना ने कहीं कालिदास पर कोई जो एक तरीके से असर तो नहीं किया, या फिर यूं कहें कि कहीं उनकी अधूरी प्रेम कहानी तो जागृत नहीं कर दी, ठीक है। तो मतलब कहने का अभिप्राय देखिए यहाँ पर क्या है कि जिस तरीके से कालिदास ने उस रघुवंशम जो इनकी कृति है देखिए उसमें इंदुमती के मृत्यु शोक को उन्होंने अभिव्यक्त किया है, मृत्यु के शोक से अज के जो स्थिति है उसको उन्होंने प्रदर्शित किया है। वो कहने का मतलब ये है कि कहीं वो पीड़ा तुम्हारी तो नहीं है अज के ना होकर। तो ये था इनका जो पहला इनका इसका परिच्छेद था या पहला जो प्रसंग था। ठीक है, तो ये रघुवंश के प्रसंग से लिया गया था, रघुवंश जो कालिदास की कृति है वहां से। दूसरा आता है देखिए, शिवजी की तीसरी आंख से निकली हुई महाज्वाला में घृत मिश्रित सूखी समिधा सम, तुमने ही तो दृग धोए थे, कालिदास सच सच बतलाना, रति रोई या तुम रोए थे। तो दूसरे वाले जो प्रसंग में देखिए, ये वाला जो प्रसंग कहाँ से लिया गया है, ये लिया गया है आपका जो कुमार संभव इनकी रचना है, देखिए उससे उसका ये प्रसंग है, कुमार संभव जो इनकी रचना है। तो यहाँ पर देखिए क्या कहते हैं ये, जो कहीं अज का वो इंदुमती के प्रति निश्चल प्रेम तुम्हारे प्रेम की स्मृति तो नहीं बन गया। ठीक है, तो ये पहली वाली बात कही है। आगे ये क्या कहते हैं देखिए कि जब शिवजी की तीसरी आंख से निकलती हुई महाज्वाला में, कि जब राक्षसों के विनाश के लिए शिव के पुत्र की आवश्यकता थी तो उस वक्त सती के दाह के पश्चात जो शिवजी थे वो अपनी समाधि में लीन हो गए थे, अपनी भक्ति में या अपने ध्यानमग्न हो गए थे और उनके ध्यान को हटाने के लिए सभी देवताओं ने प्रयास किए और उनके अंदर जो कामाग्नि थी उसको जागृत करने के लिए उन्होंने प्रयास किए, लेकिन सब के सब प्रयास हम देखते हैं कि वो विफल हो गए हैं। ये चीज़ आप ओम नमः शिवाय आपका आता है, पहले आता था, शायद अब भी आता होगा, आप चाहें तो वहां से भी इस चीज़ को देख सकते हैं कि किस तरीके से कामदेव का जो सहारा लिया जाता है उसके बाद, और कामदेव जो है शिव की तपस्या को भंग कर देते हैं और शिव का जब तीसरा नेत्र खुलता है तो उसमें वो भस्म हो जाते हैं उनकी क्रोधाग्नि से। ठीक है, तो उसके विलाप में फिर रति जो विरह कर, जो विलाप करती है उसका वर्णन यहाँ पर किया गया है। देखिए कि शिवजी की तीसरी आंख से निकली हुई महाज्वाला में घृत मिश्रित सूखी समिधा सम, तुमने ही तो दृग धोए थे, कालिदास सच सच बतलाना, रति रोई या तुम रोए थे। तो देखिए कितनी सुंदर चीज़ यहाँ पर आपके जो नागार्जुन जी हैं उन्होंने कही है कि जब कामदेव ने शिवजी की महासमाधि को भंग करने का प्रयास किया था और शिवजी ने क्रोध में आकर उनकी तीसरी आंख से निकलती उस प्रचंड अग्नि में कामदेव को ठीक उसी प्रकार भस्म कर दिया था जिस प्रकार जो यज्ञ की अग्नि जो उसमें यज्ञाग्नि में भस्म हो जाती है। ठीक है, तो ये चीज़ कहने की बात यहाँ पर किसने कोशिश की है, नागार्जुन जी ने। ठीक है, कामदेव की मृत्यु हो जाने पर जो रति है देखिए वो बहुत ज़्यादा व्यथित हो जाती है। ठीक है, और आंसू बहाने लगती है। तो वहाँ पर जो नागार्जुन है वो कालिदास से कहते हैं कि हे कालिदास, वे आंसू कहीं तुम्हारे तो नहीं थे कि तुमने जिस तरीके से उस विरह को अपने काव्य में अभिव्यक्त किया है वो काबिले तारीफ है। क्या वो सच में ही रति का ही रोना था या रति का ही विलाप था या कहीं ना कहीं तुम रो रहे थे? ये एक प्रश्न कालिदास से करते हुए यहाँ पर नजर आते हैं नागार्जुन जी। ठीक है, तो दूसरा इसका जो परिच्छेद है देखिए ये किसके संदर्भ में है, कुमार संभव के प्रसंग से लिया गया है। हो सकता है यहाँ से प्रश्न इस तरीके से पूछा जाए कि जो कालिदास कविता है उसमें किस किन प्रसंगों का वर्णन किया गया है। तो पहला आपका रघुवंश का प्रसंग है, रघुवंशम, फिर दूसरी इनकी जो रचना है कुमार संभव का प्रसंग, और तीसरी रचना में इनका जो आगे वाली है देखिए उसमें मेघदूत जो इनकी रचना है देखिए उसका प्रसंग देखने को मिलता है। ठीक है, तो यहां पर देखिए क्या लिखा है, वर्षा ऋतु की स्निग्ध भूमिका प्रथम दिवस आषाढ़ मास का, देख गगन में श्याम घन घटा, विदुर यक्ष का मन जब उचटा, चित्रकूट के सुभग शिखर पर खड़े खड़े तब हाथ जोड़कर, उस बेचारे ने भेजा था जिनके ही द्वारा संदेशा, उन पुष्करावर्त मेघों को साथी बनकर उड़ने वाले कालिदास सच सच बतलाना, पर पीड़ा से पूर पूर हो, थक थक कर और चूर चूर हो, अमल धवल गिरी के शिखरों पर प्रियवर तुम कब तक सोए थे, कालिदास सच सच बतलाना, रोया यक्ष की तुम रोए थे। तो देखिए ये जो इनकी तीसरा जो प्रसंग है देखिए इसमें मेघदूत का ये जो इनकी रचना है उसका प्रसंग ये लिया गया है। आप देखते हैं कि जो इसमें जो यक्ष है देखिए उसकी पीड़ा को अभिव्यक्त किया गया है इसमें, है ना, कि जो कुबेर थे उनके पास वो रहते थे और भूलवश उनसे कुछ गलती हो गई तो उनको श्राप दे दिया था कि आप जो है एक वर्ष तक पृथ्वी पर रहेंगे, और उस एक वर्ष में वो क्या है आपका एक अपनी प्रियतमा के विरह में लगातार रह वो जीवन व्यतीत करता है और उसको बहुत ज़्यादा एक तरीके से अपनी प्रेमिका की याद आती थी। जैसे ही आपकी जैसे ही आपका सावन या इस तरीके की जो एक चीज़ यहाँ पर आगे हम देख लेते हैं, पढ़ते वक्त लग जाएगा वहाँ पता है, वर्षा ऋतु की बात जो कर रहे हैं, हाँ वर्षा ऋतु की जैसे ही प्रारंभ होता है तो उसको ज़्यादा अपनी प्रेमिका की याद आती है। ठीक है, तो यहाँ पर देखिए वर्षा ऋतु की स्निग्ध भूमिका प्रथम दिवस आषाढ़ मास का, देख गगन में श्याम घनघटा विदुर यक्ष का मन जब उचटा। ठीक है, तो कालिदास के अज्ञात प्रेम की ओर देखिए संकेत करते हुए नागार्जुन जी कहते हैं कि हे कालिदास, तुम्हारे जो काव्य मेघदूत के प्रमुख पात्र है देखिए अलकापुरी से जब निष्कासित यक्ष को, तो जैसे मैंने आपको पहले ही कहा कि अलकापुरी से जब यक्ष को निष्कासित कर दिया जाता था तो जब अपनी प्रेमिका की याद सताती है तो वो क्या करता है, अपनी प्रेमिका को संदेश भेजने का निश्चय करता है। ठीक है, तो नेक्स्ट देखिए कि निश्चय करता है, लेकिन चित्रकूट के शिखर पर एका एक जो एकाकी जो एकांतपन का जीवन व्यतीत करते समय यक्ष को कोई संदेशवाहक नहीं मिलता। तो यहां पर देखिए वर्षा ऋतु की स्निग्ध भूमिका प्रथम दिवस आषाढ़ मास का, कि वर्षा ऋतु का जो प्रथम दिन था आषाढ़ मास का ही, देख गगन में श्याम घन घटा विदुर यक्ष का मन जब उचटा, कि जब उसको वहां से निकाल दिया गया था अलकापुरी से और उसके बाद वो विरह में तड़प रहा था और वर्षा ऋतु में उसकी विरह अग्नि जो थी वो और भी ज्यादा तेज हो गई थी, ठीक है। और चित्रकूट के सुबक शिखर पर खड़े खड़े तब हाथ जोड़कर, कि जब वो अपना संदेश अपनी प्रेमिका तक पहुंचाना चाहता था तो वो आ, क्या था, उसे कोई संदेशवाहक वहां पर नहीं मिला, उस बेचारे ने भेजा था जिनके ही द्वारा संदेशा, ठीक है। उन पुष्करावृत मेघों के साथी बनकर उड़ने वाले कालिदास सच सच बतलाना। तो उन्होंने देखिए वर्षा ऋतु में आषाढ़ के प्रथम दिवस पर आकाश में उमड़ते जो पुष्करावृत जो मेघ थे, जो बादल थे, उनको अपना दूत बनाकर अपना अपनी जो प्रेमिका है उनके पास वो भेजता है। तो किसको भेजता है? जो पुष्करावर्त जो मेघ थे उनके पास वो अपना संदेशा भेजता है। तो आगे कहते हैं कि देखिए कालिदास सच सच बतलाना, हे कालिदास तुम मुझे सच बतलाना कि उन जो पुष्करावर्त जो मेघ हैं, जो बादल हैं, उनका साथी बनकर उनके साथ यक्ष की जो पीड़ा है उस पीड़ा को अपनी पीड़ा बनाकर उसकी प्रेमिका तक पहुंचाने में उन जो सफेद पर्वतों की चोटियों पर थक कर हे प्रिय कालिदास तुम कब तक सोए थे, कि उसके साथ तुम आ, मतलब आपके जो आ, ये चीज़ें घटित हो रही थी। देखिए इससे पहले कि जो आप मुझे सच सच बताइए कि अपनी प्रेमिका तक संदेश पहुंचने में उन श्वेत पर्वतों की चोटियों पर तुम कब तक सोए थे, ठीक है, अकेले विरह में, है ना। तो ये चीज इसमें कही गई है कि पर पीड़ा से पूर पूर हो, थक थक कर और चूर चूर हो, अमल धवलगिरी के शिखरों पर प्रियवर तुम कब तक सोए थे। कालिदास सच सच बतलाना, रोया यक्ष की तुम रोए थे। तो अंत में एक बार फिर से जो नागार्जुन हैं वो कालिदास से ये प्रश्न करते हैं कि कालिदास तुम मुझे सच सच बतलाना कि आप अपनी प्रेमिका के विरह में रोने वाला वाकई में यक्ष था कि वो तुम रो रहे थे, या कहीं वो तुम्हारी अधूरे प्रेम की व्यथा तो नहीं थी, ठीक है। या फिर जिस प्रेम के विरह वेदना में यक्ष जला था, क्या तुमने भी उस विरह वेदना को ही सहा था? ये बात यहाँ पर नागार्जुन जी कहते हैं। तो ये इनकी छोटी सी कविता थी, नागार्जुन की कविता कालिदास। आई होप आप सब लोगों को समझ आ गई होगी कि इस कविता में तीन जो प्रसंगों की बात कही, तीन जो रचनाएं हैं उनकी, उनके जो रचना में जो नायक नायिका हैं उनके विरह का वर्णन वर्णन इसमें किया गया है। ये चाहे रघुवंश का अज और इंदुमती हो गया, कुमार संभव का कामदेव रति हो गया, या फिर आपका मेघदूत का यक्ष और उसकी प्रेमिका का वर्णन इसमें हो गया। ये तीन चीजें हैं। देखिए अगर हम इसकी में विशेष बात की बात कहें तो आपका कवि ने क्या किया है, कालिदास के जो अज्ञात प्रेम है उसकी अभिव्यक्ति यहाँ पर की गई है, है ना। लाक्षणिकता का प्रयोग हमें इसमें देखने को मिलता है। और उनकी भाषा की अगर बात करें तो सिंपल और स्पष्ट भाषा में इन्होंने ये सारी चीज़ें कहने की कोशिश की है। तो बहुत छोटी सी कविता थी। जैसे कि मैंने पहले भी आपको कहा था कि जो आपके कालिदास इनकी कविता है, देखिए ये जो इनकी रचना प्रक्रिया को दर्शाने वाली कविता है कि जैसे मैंने आपको पहले भी कहा था कि जो नागार्जुन हैं वो किसानों और विद्वानों के कवि माने जाते हैं। तो यहाँ पर इन्होंने रचना धर्मिता की बात कही है इस कविता के माध्यम से, है ना। और इस कविता में देखिए यहाँ पर लिखा गया है कि नागार्जुन संस्कृत के महाकवि कालिदास के माध्यम से कविता की रचना प्रक्रिया की बात करते हैं। तो ये चीज़ महत्वपूर्ण बातें इसमें ये ये थी। तो I hope दोस्तों कि आप लोगों को इसका जो भावार्थ है वो समझ आ गया होगा और अब आप इसका जो सारांश है वो खुद इसका बना सकते हैं। और आगे वाले लेक्चर में हम इनकी जो बची हुई कविताएं हैं उनको देखेंगे। नागार्जुन की जो कविताएं हैं, बादल को गिरते देखा है, अकाल और उसके बाद, और बहुत ही शानदार कविताएं इनकी हमारे पाठ्यक्रम में शामिल हैं। हम कोशिश करेंगे कि जल्द से जल्द इनकी कविताओं को ख़त्म करें और उनसे रिलेटेड जो जो भी महत्वपूर्ण चीज़ें हैं, महत्वपूर्ण तथ्य हैं, वो हम आपके बीच में लाते रहेंगे। तो फिलहाल आज के लिए इतना ही दोस्तों। अगर आपको लेक्चर पसंद आया हो तो आप मुझे कमेंट सेक्शन में जाकर बता सकते हैं। अच्छा लगा हो तो प्लीज़ अपने दोस्तों के बीच में शेयर कीजिए और चैनल को subscribe करना बिल्कुल भी ना भूलें। तो फिर मिलेंगे नई ऊर्जा और नई स्फूर्ति के साथ। तब तक के लिए शुक्रिया। जय हिंद।